Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 26 October 2022 है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। आगे बढ़ने से पहले जानकारी है प्रारंभ 4 के बारे में, जो कि जीएस फाउंडेशन कोर्स है 2023 के लिए। ये बैच 14 नवंबर से स्टार्ट होने वाली है। अगर आप खुद को 14 नवंबर के पहले एनरोल कर रहे हैं तो आप इस कोर्स में 8 महीनों की एडिशनल वैलिडिटी ले सकते हैं। इस बारे में अगर आप कोई और जानकारी चाहते हैं तो इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं या फिर हमें बाय मेल भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल महाराष्ट्र की सरकार ने हाल फिलहाल में जो जनरल कंसेंट रिस्टोर कर दी है सीबीआई को, उसके बारे में है। इसके कुछ समय पहले महाराष्ट्र की सरकार ने जनरल कंसेंट विड्रॉ कर ली थी सीबीआई के ऊपर ये एलिगेशन लगाते हुए कि ये केंद्र सरकार के इशारों पे काम करते हैं, लेकिन अब इस जनरल कंसेंट को एक बार फिर से रिस्टोर कर दिया गया है। क्या है ये जनरल कंसेंट का मैकेनिज्म? देखिए, एक मैंडेटरी कंसेंट का कॉन्सेप्ट आता है। कंसेंट का मतलब आप लोग जानते हो, सहमति देना। CBI Delhi special police establishment act 1946 के तहत गवर्न होता है। इसमें प्रावधान सिंपल सा ये है कि अगर इन्हें किसी राज्य में जाकर कोई इन्वेस्टिगेशन करनी है तो उन्हें उस राज्य से अनुमति लेनी होगी, अप्रूवल लेना होगा, कंसेंट लेनी होगी, तब जाके वो उस स्टेट में कोई भी इन्वेस्टिगेशन क्राइम की कर सकते हैं। लेकिन ज्यादातर जो स्टेट्स होते हैं वो सीबीआई को एक जनरल कंसेंट दे देते हैं कि अगर कोई मामला होता है तो आप हमारे स्टेट में आके आराम से इन्वेस्टिगेट करिए, आपको अप्रूवल लेने की आवश्यकता नहीं है। और डीपीएससी एक्ट का जो सेक्शन 6 है वो इस बारे में प्रावधान करता है कि स्टेट जो है वो जुरिस्डिक्शन या जो पावर एक्सरसाइज करने की अथॉरिटी है वो सीबीआई को दे सकता है। इस लिहाज से सीबीआई एनआईए से डिफरेंट हो जाती है। एनआईए जो कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उसे इस प्रकार की अनुमति नहीं लेनी पड़ती। वो एनआईए एक्ट 2008 के तहत काम करता है, गवर्न होता है और उसे पूरी कंट्री में जुरिस्डिक्शन होता है, उन्हें स्टेट्स के अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन सीबीआई को कंसेंट लेनी पड़ती है और कंसेंट दो तरीके की होती है। एक कंसेंट होती है जिसे कहा जाता है जनरल कंसेंट। जनरल कंसेंट में सिंपली यही है कि सेक्शन 6 जो है Delhi special police establishment act का, उसके तहत आरबीआई को अप्रूवल दे दिया जाता है कि कोई भी केस अगर आता है तो आप स्टेट में आके इन्वेस्टिगेट कर सकते हो और आपको हर बार केस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए फ्रेश परमिशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि सीबीआई जो वेरियस स्टेट्स हैं वहां पर बिल्कुल आराम से स्मूथली इन्वेस्टिगेट कर सके मामलों को और स्टेट की जो अप्रूवल देने की पद्धति है, जो मैकेनिज्म है, उसके माध्यम से उन्हें कोई बाधा ना पहुंचे, कोई हर्डल क्रिएट ना हो। दूसरा मैकेनिज्म आता है स्पेसिफिक कंसेंट का। कई सारे स्टेट्स ऐसे हैं जो जनरल कंसेंट सीबीआई को नहीं देते। ऐसा देखिए, अगर आप थोड़ा सा प्रैक्टिकल होकर समझिए तो तब होता है जब केंद्र में सरकार अलग हो और राज्य में सरकार अलग हो, तो अक्सर सीबीआई के ऊपर ये आरोप लगाए जाते हैं कि सीबीआई केंद्र सरकार के इशारों पे काम करती है। तो अगर राज्य में डिफरेंट पार्टी रूल कर रही है तो वो अक्सर सीबीआई से ये कंसेंट विड्रॉ कर लेते हैं कि स्टेट में सीबीआई का इंटरवेंशन कम हो जाए। अगर ऐसा होता है और जनरल कंसेंट को विड्रॉ कर लिया गया है, तब मामला आता है स्पेसिफिक कंसेंट का। अब जब भी कोई मामला आएगा, कोई केस आएगा, तो सीबीआई को केस वाइज कंसेंट लेना पड़ेगा इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। अगर स्पेसिफिक कंसेंट ग्रांट नहीं की गई है तो फिर उन्हें बार-बार कंसेंट लेना पड़ेगा। इससे कई बार सीबीआई को सीमलेस इन्वेस्टिगेशन करने में दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है। तो आप समझ गए जनरल कंसेंट और स्पेसिफिक कंसेंट के बीच में अंतर। बात कर लेते हैं सीबीआई के बारे में। सीबीआई को 1963 में एक रेजोल्यूशन के माध्यम से बनाया गया था, जिसे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा पास किया गया था। मैं आपको बता दूं कि सीबीआई एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल के अंडर में आता है department of personnel and training के। डीओपीटी के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में सीबीआई आती है, जो कि ministry of personnel, public grievances and pensions के एम्बिट में काम करती है। सीबीआई को स्टैब्लिश किया गया था, इसके लिए रिकमेंडेशन आई थी संथानम कमेटी की, और ये कमेटी बनाई गई थी करप्शन को प्रिवेंट करने के लिए 1962 से 64 के बीच में। ये अपनी पावर्स को यानी कि सीबीआई डिराइव करता है Delhi special police establishment act of 1946 से। सीबीआई एक मेन इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है सेंट्रल गवर्नमेंट की। ये असिस्टेंस देते हैं सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को, लोकपाल को भी। अगर उन्हें जरूरत पड़ती है, लोकपाल चाहते हैं कि कोई मामला इन्वेस्टिगेट किया जाए, तो वो सीबीआई को बोल देंगे कि आप इन्वेस्टिगेट करके रिपोर्ट सौंपो। इंटरनेशनल लेवल पे अगर कोई कोऑर्डिनेशन रिक्वायर्ड है India की ओर से, जैसे कि इंटरपोल मेंबर कंट्रीज कोई कोऑर्डिनेशन चाहते हैं बाय दी इंटरपोल, तो फिर वहां पर India की ओर से सीबीआई कोऑर्डिनेट करती है। तो ये तो सारा मामला सीबीआई का हो गया। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो ग्रोनिंजन गैस फील्ड के बारे में है। जो ग्रोनिंजन गैस फील्ड है ये नीदरलैंड्स का है। ये एक बार फिर से न्यूज में है क्योंकि यूरोप में एनर्जी सप्लाई का क्रंच आ रहा है। रीजन साफ है, रशिया से जो गैस की सप्लाई होती थी नेचुरल गैस की, वो रुक रही है because of Russia Ukraine war और नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन में जो लीक्स हुई हैं हाल फिलहाल में उसकी वजह से। जो डच गवर्नमेंट है यानी कि नीदरलैंड की सरकार, उन्होंने इसके पहले अनाउंस ये किया था कि वो इसे 2030 में बंद कर देंगे, इस पूरी गैस फील्ड को बंद कर दिया जाएगा 2030 में। रीजन ये है कि वहां पर अक्सर अर्थक्वेक्स आते रहते हैं और गैस लीक का खतरा होता है। लोकल्स अक्सर प्रोटेस्ट करते रहते हैं कि उनकी जान को खतरे में डालकर गैस को निकाला जा रहा है। अब ये बात निकल के आई है कि इसे शटडाउन कर दिया जाएगा 2024 के एंड तक, because earthquakes वगैरह आते रहते हैं। ये जो गैस फील्ड है ये एक नेचुरल गैस फील्ड है जो कि आपको नीदरलैंड के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में मिलेगा। मैं आपको बता दूं कि ये यूरोप का सबसे बड़ा नेचुरल गैस फील्ड है। जो रीजन है यहाँ पर अक्सर अर्थक्वेक्स आते रहते हैं, 1980 से ही लगातार अर्थक्वेक्स आते रहे हैं और डच गवर्नमेंट बार बार ये कहती रही है प्रोटेस्टर्स के रिस्पॉन्स में कि हम इसको जल्दी बंद कर देंगे। एक बार तो ये भी निकल के आया था कि 2022 तक इसको बंद कर दिया जाएगा।
पहले डेट 2030 दी गई थी, फिर बोला गया कि 2022 में ही बंद कर देंगे। लेकिन अभी जो गैस का क्रंच चल रहा है यूरोप में, उसकी वजह से अब कहा जा रहा है कि नहीं 2024 तक बंद करेंगे, 22 में अभी बंद करने की सिचुएशन नहीं है। तो जो अनश्योर जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हो रहे हैं उसकी वजह से डच गवर्नमेंट अब थोड़ा कतरा रही है, बिकॉज अगर इन वेल्स को परमानेंटली क्लोज कर दिया गया राइट नाउ तो जो गैस की दिक्कत है नेचुरल गैस की यूरोप में वो और भी बढ़ जाएगी। अब ये फील्ड कितना इंपॉर्टेंट है इसका अंदाजा आप ऐसे लगा सकते हो कि जर्मनी जितना गैस इंपोर्ट करता है रशिया से, अगर हम इस गैस फील्ड की कैपेसिटी को यूज कर लें तो उतनी गैस प्रोड्यूस की जा सकती है। मतलब जर्मनी की डिपेंडेंसी रशिया के ऊपर से खत्म हो जाएगी, इतना गैस इसमें से निकाला जा सकता है। इस लिहाज से गैस फील्ड काफी इंपॉर्टेंट है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पोक्कली राइस के बारे में है। जो पोक्कली फार्मर्स हैं उन्होंने हाल फिलहाल में मुलाकात की है और एक सेशन उन्होंने अटेंड किया जिसको एड्रेस किया गया है एग्रीकल्चरल ऑफिसर्स एंड फार्मर्स के द्वारा कोची में। अब पोक्कली राइस क्या होता है? देखिए, साल्ट वाटर रेजिस्टेंट वैरायटी है ये, जो काफी लंबे पौधे होते हैं उनमें इस चावल को उगाया जाता है। अब ये साल्ट वाटर रेजिस्टेंट वैरायटी है तो एक बात तो इससे बिल्कुल साफ हो गई ये कोस्टल एरियाज में ग्रो होगा। तो अगली लाइन आपको वही मिल रही है कि इसे कोरला, केरला के कोस्टल रीजन में कल्टीवेट किया जाता है। तो थोड़ा बहुत आइडिया तो आपको लग जाता है अगर कोई स्पेसिफिकेशन आपको किसी चीज की पता हो तो। जो पोक्कली राइस है ये एक एंशिएंट फार्मिंग प्रैक्टिस से उगाया जाता है। क्योंकि कोस्टल एरिया में उगाते हैं तो वहां पानी अक्सर डूबा रहता है। ऐसी स्थिति में आप कोई ऐसी क्रॉप नहीं उगा सकते जिसमें पानी की रिक्वायरमेंट ना हो। तो जो पानी लगा रहता है उसमें एक तो ये पोक्कली राइस उगाया जाता है और उसके बाद फिर प्रॉन कल्चर ऑप्ट किया जाता है। प्रॉन कल्चर में झींगा कल्टीवेट किया जाता है उसी पानी में। अब देखिए ये दोनों एक दूसरे को कैसे मदद देते हैं, मतलब झींगा का जो कल्टीवेशन है, जो प्रॉन कल्चर है, उसकी मदद से जो और कई सारे जो प्रॉन वैरायटीज हैं उनको भी कल्टीवेट किया जाता है, इससे राइस कल्टीवेशन में भी मदद मिलती है। तो पोक्कली राइस जो है ये one fish one rice annual cycle होती है। एक बार आप चावल उगा लो और एक बार जो प्रॉन कल्चर है उसको ऑप्ट कर लो। अब इसमें देखिए होता क्या है, ये जो प्रॉन है, झींगा या उसकी जो अदर स्पीसीज हैं, उनको फीड करने के लिए आप कुछ उनके लिए खाना पीना उसमें डालोगे, वो जो बचा रह जाता है वो उस सॉइल में जाके जम जाता है या इकट्ठा हो जाता है। बाद में जब आप उसमें राइस लगाओगे तो वो उसमें एक फर्टिलाइजर या मैन्योर की तरह काम करेगा। फर्दर जो प्रॉन्स हैं उनका जो एक्सक्रेटा है और बाकी के जो रेमिनेंट्स हैं वो भी फर्टिलाइजर की तरह काम करते हैं। मतलब जो प्रॉन्स आपने उसमें कल्टीवेट किए उनका जो रेमिनेंट है, उनका एक्सक्रीमेंट है, जो उनका एक्सक्रीमेंट है या एक्सक्रेटा है, फर्दर उनको जो आपने फीड दिया है, ये सब मिट्टी में जम जाएगा और ये आने वाली राइस की फसल के लिए एक मेन्योर की तरह काम करेगा। तो दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं। ये क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर है। क्यों? क्योंकि अगर फ्लड आ भी गया ना तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका ये जो प्रॉन कल्चर है ये भी सेफ रहता है और राइस भी आराम से उगा रहता है। न्यूट्रिएंट्स का स्टोर हाउस है ये पोक्कली राइस। इसमें आपको फाइबर, प्रोटीन, कई सारे एंटीऑक्सीडेंट्स, इसके अलावा विटामिन ई, मिनरल जैसे कि आयरन, बोरॉन और सल्फर भी मिलते हैं। पोक्कली राइस को जीआई टैग दे दिया गया था 2007 में, तो आप इसके बारे में जानते रहिए। हमारा next article doctrine of res ज्यूडिकाटा के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में ये बोला कि किसी भी well regulated system of jurisprudence में एक बहुत ही फंडामेंटल एलिमेंट है रेस ज्यूडिकाटा, जिसको ऑप्ट किया जाना चाहिए। अब रेस ज्यूडिकाटा का क्या मतलब होता है? रेस ज्यूडिकाटा दो शब्दों से मिलकर बना है। ये एक लैटिन मैक्सिम है, यानी कि एक लैटिन कहावत है। दो शब्द हैं रेस और ज्यूडिकाटा। रेस का मतलब होता है कोई मामला या डिस्प्यूट, और ज्यूडिकाटा का मतलब होता है कि उसे एडजुडिकेट कर दिया गया हो, यानी कि निपटा दिया गया हो। इसका मतलब यह है कि अगर कोई रेस का ज्यूडिकाटा हो गया हो, अगर कोई रेस ज्यूडिकाटा हो चुका है, इसका मतलब कि कोई भी मामला अगर निपटा दिया गया है फिर उस पर सुनवाई नहीं होगी। कितना सिंपल सा मामला है ना कि अगर एक केस दो पार्टीज के बीच में सुन लिया गया, ये पार्टी ए है, ये पार्टी बी है, इनके बीच में था जमीन का विवाद और एक लोअर कोर्ट ने इस पर अपना फैसला दे दिया, अब मामला निपट गया, ठीक है, क्लियर हो गया कि जमीन का क्या विवाद था। अब दो साल बाद यही दो सेम पार्टीज एक बार फिर से उसी लोअर कोर्ट में जाके केस फाइल करना चाहते हैं सेम मुद्दे पर, तो केस फाइल नहीं होगा, क्योंकि एक बार सेम मामले पर सेम पार्टीज के बीच में केस एडजस्ट किया जा चुका है, एडजुडिकेट किया जा चुका है, फिर मामला नहीं सुना जाएगा। और इसी प्रिंसिपल को कहा जाता है रेस ज्यूडिकाटा। ध्यान दीजिएगा कि इसमें अपीलेट का मैकेनिज्म नहीं इंक्लूडेड है। आप अपील कर सकते हो किसी डिसीजन के अगेंस्ट में, लेकिन सेम केस आप दोबारा रीओपन नहीं कर सकते। रेस ज्यूडिकाटा का मतलब है the thing has been judged, मतलब एक मामला जिस पर सुनवाई हो चुकी है और जजमेंट पास किया जा चुका है, फिर उसे कोई और कोर्ट सेम पार्टीज के बीच में नहीं सुनेगा। हो गया, मान लीजिए लोअर कोर्ट या कोई भी सेम इक्विवेलेंट कोर्ट, आप उसी मामले को लेकर जा रहे हो तो वो उसको नहीं सुनेंगे, सिंपल सी बात है, क्योंकि उस मामले पर सुनवाई हो चुकी है। जो प्रिंसिपल है रेस ज्यूडिकाटा का, ये कई बार इस चीज को डिफाई करने के लिए किया जाता है कि लिटिगेंट्स कोशिश करते हैं कि सेम मामला फिर से रेज कर दिया जाए, हो सकता है उन्हें डिफरेंट जजमेंट मिल जाए, तो ऐसा नहीं होगा क्योंकि इससे कोर्ट का समय बर्बाद होगा। और जो दूसरा कोर्ट है अगर उसने जजमेंट दिया है तो मेरिट के बेसिस पे दिया होगा, तो आप उनकी मेरिट्स को भी क्वेश्चन करोगे। ये सिविल और क्रिमिनल लीगल सिस्टम दोनों में ही एप्लीकेबल है। रेस ज्यूडिकाटा तब अप्लाई होता है जब कुछ बातों को संज्ञान में ले लिया जाए, जैसे कि जो डिसीजन दिया गया है जिसके बेसिस पर रेस ज्यूडिकाटा अप्लाई किया जा रहा है, वो डोमेस्टिक या फॉरेन हो फर्क नहीं पड़ता, वो एक रेलेवेंट सेंस वाला केस होना चाहिए जिस पर सुनवाई हो चुकी है। दूसरा, जो भी फैक्ट्स उस केस से जुड़े हुए हैं उनको आधार में लेकर सुनवाई की गई। तीसरा कि जो ट्रिब्यूनल है उसने अपना जुरिस्डिक्शन फॉलो किया है, मतलब जिन पार्टीज को उसने सुना है वो पार्टीज उसके क्षेत्राधिकार में ही आते थे, और जो डिसीजन दिया गया वो फाइनल था और मेरिट्स के ऊपर बेस्ड था। इसके बाद उस केस को दोबारा नहीं सुनेंगे।
हमारा next article doctor Dilip Mahalanobis के बारे में है। डॉक्टर दिलीप महालनोबिस, जिन्होंने ओआरएस का घोल आपने सुना होगा ना, ओआरएस का घोल दिया जाता है बच्चों को कई बार रिहाइड्रेट करने के लिए डिहाइड्रेशन के सिचुएशन में। इसका फुल फॉर्म होता है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। ये बहुत ही लैंडमार्क तरीका था जिसको फॉलो किया गया, सॉल्यूशन था जिसको खोजा गया डॉक्टर दिलीप महालनोबिस के द्वारा, जिसका इस्तेमाल रिहाइड्रेशन के पर्पज से किया गया और इसने कई सारी जानें बचाई। ये बहुत ही सिंपल सा ट्रीटमेंट था डिहाइड्रेशन को ट्रीट करने के लिए। हाल फिलहाल में इनका देहावसान हुआ है। इनका जन्म 12 नवंबर 1934 को वेस्ट बंगाल में हुआ था। कोलकाता में इन्होंने पढ़ाई की, फिर लंदन में, बाद में ज्वाइन किया John Hopkins University International Centre for Medical Research and Training 1960s में। उसके बाद इन्होंने ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी के ऊपर अपनी रिसर्च स्टार्ट की। कुछ लोगों का जीवन आप देखेंगे तो उनकी लाइफ अचीवमेंट से भरी पड़ी होती है और बिल्कुल ऐसा ही दिलीप महालनोबिस के बारे में भी आपको देखने को मिलेगा। इन्होंने जो रिफ्यूजी कैंप थे 1971 बांग्लादेश लिबरेशन वॉर के, वहां पर ओआरएस के घोल को अप्लाई किया लोगों की डिहाइड्रेशन के सिचुएशन को सॉल्व करने के लिए। 1975 से 79 के बीच में इन्होंने कॉलरा कंट्रोल के लिए काम किया डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलकर अफगानिस्तान, इजिप्ट और यमन में। मिड नाइनटीन एटीज़ और अर्ली नाइनटीन नाइंटीज़ में ये मेडिकल ऑफिसर रहे डायरियल डिसीज कंट्रोल प्रोग्राम जो डब्ल्यू एच ओ का है उसका। 1994 में foreign member of Royal Swedish Academy of Sciences के तौर पे भी इलेक्ट किए गए। 2002 में डॉक्टर महालनोबिस को अवार्ड किया गया first Pauling prize paediatric research के लिए, उनका कंट्रीब्यूशन जो ओआरएस के लिए रहा उसके लिए भी। फर्दर 2006 में इनको प्रिंस माहिडोल प्राइज भी दिया गया जो उन्होंने ये ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी को डेवलप किया इसके पर्पज से। ओआरएस बहुत ही सिंपल सा कॉम्बिनेशन है वाटर, ग्लूकोज और साल्ट का। कॉस्ट इफेक्टिव है, सस्ता होता है और डिहाइड्रेशन को बहुत तेजी से प्रिवेंट कर देता है। कई बार जो रिहाइड्रेशन की थेरेपी होती है उसमें नसों में इंजेक्शन लगा के उसे पूरा किया जाता है, वो तेज होता है, डायरिया के समय में अक्सर किया जाता है, बट ये हमेशा पॉसिबल नहीं होता, फिजिबल नहीं होता। ऐसी कंडीशन में ओआरएस कामगार होता है। जो ओआरएस होता है इसे डब्ल्यू एच ओ ने कैलकुलेट किया है, ये बहुत ही कारगर है और इसने आज तक लगभग 60 मिलियन जानें बचाई हैं। तो इनका कंट्रीब्यूशन नोटवर्दी है और अभी इनकी हाल फिलहाल में मृत्यु हुई है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल कमोडिटी फैटिसिज्म के बारे में है। मॉडर्न Society कमोडिटी फैटिसिज्म पर ज्यादा तवज्जो दे रही है। यहां पे ब्रांड नेम से फोकस किया जा रहा है ओवर क्वालिटी और किसी भी प्रोडक्ट की वैल्यू के ऊपर जाकर। फैटिसिज्म का मतलब होता है किसी भी चीज को लेकर आपकी स्ट्रॉन्ग लाइकिंग या एक वो इच्छा कि मुझे तो ये चाहिए, और उसके लिए आप वो वैल्यू भी देने को तैयार हो जाते हैं जो एक्चुअली में उसकी वैल्यू नहीं है। सिंपल सा एग्जाम्पल, आपको एक बढ़िया सा आईफोन चाहिए, एक बढ़िया मैकबुक लैपटॉप चाहिए, या फिर आपको चाहिए कोई ज्वेलरी, कोई डायमंड ज्वेलरी। अब ये जो ऑब्जेक्ट्स आप खरीद रहे हो, या सिंपली आपको कोई ब्रांड नेम लगा हुआ शूज चाहिए, ड्रेस चाहिए, वॉच चाहिए, ये कमोडिटी फैटिसिज्म है। सिंपल सी बात कहूं तो आपकी स्ट्रॉन्ग लाइकिंग है कि मुझे ये चाहिए, एक्चुअली में उसकी वो वैल्यू नहीं है। यहां पर एक मामला आता है यूज वैल्यू का। यूज वैल्यू का मतलब ये होता है कि उसकी यूटिलिटी इतनी है कि आप उसकी वो वैल्यू पे करें, उसकी यूटिलिटी है। लाइक like अगर आप एक वॉच खरीदते हैं पांच सौ रुपए में, तो इट इज वेरी पॉसिबल कि उस वॉच को बनाने में चार सौ रुपए का खर्च आया हो और सौ रुपए बनाने वाला प्रॉफिट अर्न कर रहा हो, तो वो उसकी यूज वैल्यू है जो आप पे कर रहे हो, दैट इज ओके. लेकिन अगर आप एक ट्वेंटी थाउजेंड की वॉच खरीद रहे हैं तो ये उसकी यूज वैल्यू नहीं है, क्योंकि ट्वेंटी थाउजेंड की वॉच को पॉसिबली बनाने में उतना खर्च नहीं आया है, जस्ट बिकॉज उसके साथ एक ब्रांड नेम अटैच कर दिया गया है, इसलिए उसकी वो वैल्यू है। तो अब आप जो लेबर उसके पीछे इन्वेस्ट किया गया है उससे बढ़कर जो नाम उसके साथ जुड़ा है ब्रांड का, उसके लिए पे कर रहे हैं। और इसे ही कमोडिटी फैटिसिज्म कहा जाता है, जहां पर लेबर वैल्यू या यूज वैल्यू को दरकिनार कर दिया जाता है और जो ब्रांड वैल्यू है या फिर उस प्रोडक्ट की वो वैल्यू जो मार्केट में उस कमोडिटी की वजह से क्रिएट कर दी गई है, आप उसे पे करते हैं। इसके बारे में कार्ल मार्क्स अपने फर्स्ट चैप्टर में, जो उनका बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट था दास कैपिटल, उसमें लिखते हैं, या फिर Capital a critique of political economy. उन्होंने कमोडिटी के एनालिसिस को कैपिटलिस्ट Society में एग्जामिन किया कि किस प्रकार के, किस प्रकार से जो कम्युनिटी फैटिसिज्म है वो काम करता है और लोग जो लेबर वैल्यू है उसको भूल जाते हैं और कम्युनिटी की वैल्यू कम्युनिटी के नाम के आधार पर पे करने लग जाते हैं। जो टर्म है यहां पर सोशल रिलेशनशिप को पोर्ट्रे किया जाता है प्रोडक्शन और एक्सचेंज के लिए। एक्चुअली में एक्सचेंज वैल्यू होती है जिसको आप पे करते हो कैपिटलिज्म में, जहां पर एक रिलेशनशिप बिल्ड हो जाती है मनी और कमोडिटी के बीच में, जो एक्चुअली में उसकी वैल्यू होती नहीं है। जो टर्म है फैटिसिज्म, इसका इस्तेमाल एंथ्रोपोलॉजी में होता रहा है, जहां पर कुछ लोगों के मन में एक बिलीफ होता था, एक कल्चर होता था इनएनिमेट ऑब्जेक्ट को लेकर, ऐसे ऑब्जेक्ट जिनमें लाइफ ना हो। ऐसे वो मान लेते जैसे कोई पेड़ हो गया, कोई स्टोन हो गया, कि उसमें गॉडली या मिस्टिकल पावर्स हैं, और वो उससे खुद को बहुत कनेक्टेड फील करते थे, उसकी ओर बहुत अट्रैक्ट होते थे, तो उसे कहा जाता था फैटिसिज्म। यहां पर मार्क्स ने इस फैटिसिज्म को अलग किया उसके रिलीजियस कनोटेशन से। उन्होंने बोला कि फैटिसिज्म जो गॉडली या मिस्टिकल पावर्स हैं केवल उनके लिए नहीं होता, बल्कि कमोडिटीज के लिए भी होता है। जब ये कमोडिटीज मिस्टिकल पावर अटेन कर लेती हैं, आईफोन में एक मिस्टिकल पावर है कि आप उसके लिए 1.3 लाख रुपीस पे करने को तैयार हैं, 1.2 लाख रुपीस पे करने को तैयार हैं, क्योंकि वो उसकी कमोडिटी वैल्यू नहीं है, उसमें मिस्टिकल पावर्स आ गई हैं। यही है कमोडिटी फैटिसिज्म। उम्मीद करते हैं कि आपने समझ लिया।
रिवीजन कर लेते हैं। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ये अपनी पावर्स को Delhi special police establishment act 1946 से डिराइव करता है, ये तो सही बात है। Groningen gas field north eastern part में नीदरलैंड के, ये भी सही है। पोक्कली राइस आसाम में कल्टीवेट किया जाता है, शुद्ध रूप से गलत है, केरला के कोस्टल एरिया में कल्टीवेट किया जाता है। ओआरएस ये एक सिंपल कॉस्ट इफेक्टिव मेथड है डिहाइड्रेशन को रोकने का, बिल्कुल सही बात है। तो हमारा आज का ये सेशन यहाँ पर समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।